नहीं हुआ है अभी सवेरा, फिर भी पूरब की लाली पहचान, चिड़ियों के उठने से पहले खाट छोड़ उठ गया किसान। जी हां, ऐसे ही मेहनतकश किसानों को समर्पित हमारे इस खास कार्यक्रम राम राम सा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हर बार की तरह आज भी हम हाजिर हैं आपके साथ बात करने के लिए सोयाबीन से बनने वाले उत्पादों पर चर्चा करने के लिए। सोया उत्पाद मतलब सोया दूध, सोया दही, सोया आटा, सोया तेल इत्यादि इत्यादि कैसे बना सकते हैं और कैसे इन उत्पादों के द्वारा हम अपनी आय बढ़ा सकते हैं, आज इसी पर हम चर्चा करेंगे। आप यदि इस संबंध में हमारे एक्सपर्ट से बात करना चाहते हैं तो जीरो एक सौ इकतालीस चार सौ इक्यावन इक्यावन जीरो तीन पर फोन करके सीधे अपनी सोया उत्पाद से संबंधित सवालों का जवाब प्राप्त कर सकते हैं। तो लीजिए प्रारंभ करते हैं राम राम सा। जी हां, जैसा कि हमने बताया कि आज हम आपको सोया उत्पादों से संबंधित बात पर चर्चा करने जा रहे हैं और आज इसी विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर स्मिता भटनागर, जो कि विषय विशेषज्ञ हैं, जो कि केवीके चोमू में कार्यरत हैं और कई बार हमें हमारे किसानों के साथ रूबरू हो चुकी हैं। लेकिन आज हम एक विशेष विषय विषय पर आप लोगों के साथ चर्चा करने जा रहे हैं और चर्चा का वो विषय है सोयाबीन से बनने वाले उत्पाद। स्मिता जी, सबसे पहले तो ये कि इन सोया उत्पादों की आवश्यकता क्यों पड़ी?
जी।
जब हमारे पास दूध है तो हमें सोया दूध की जरूरत क्यों है? जब हमारे पास दही है, पनीर है तो हमें सोया दूध, सोया दही और सोया पनीर की आवश्यकता क्यों पड़ी?
देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया। जैसे कि आप और हम सब जानते हैं कि हरित क्रांति के बाद हमारे पास उत्पादन में तो वृद्धि हुई है, लेकिन उस उस उत्पादन को मूल्य संवर्धन कैसे किया जाए?
जी।
जब हम वैल्यू एडिशन की बात करते हैं तो हमारे सामने सबसे पहला प्रश्न यही आता है कि जब भी हमें मूल्य संवर्धन करना है तो डेफिनेटली निश्चित रूप से हमें उसके उत्पाद तैयार करने पड़ेंगे, तभी हम उसका मूल्य संवर्धन कर सकते हैं।
जी हाँ।
और मूल्य संवर्धन क्यों आवश्यक है? जैसा कि अभी आपने अपने इंट्रोडक्शन में भी बोला कि किसानों की आय को दुगना करना है, तो वो आय दुगनी तभी संभव है जब उसका हम मूल्य संवर्धन कर सके, क्योंकि जब हम मूल्य संवर्धन करेंगे तो इसके नाम से स्पष्ट हो रहा है कि मूल्य में वृद्धि करना।
जी जी हाँ।
मूल्य में वृद्धि कैसे होगी कि जब हम उसका उत्पाद बना रहे हैं, जैसे कि आपने देखा होगा कि सोयाबीन को जब हम बाजार में बेच रहे हैं तो वो तीन हजार रुपये क्विंटल के हिसाब से जा रहा है या बत्तीस सौ के हिसाब से जा रहा है। लेकिन जब हम उसका टोफू बना रहे हैं या उसका हम दूध बना रहे हैं या हमने उसका सॉस तैयार कर लिया तो इसके बाय प्रोडक्ट्स हो गए। बाय प्रोडक्ट्स बनती है, उसकी वैल्यू बढ़ गई। उसको एक तो हमें रखने की कीपिंग क्वालिटी भी बढ़ गई, क्योंकि हम एज इट इज़ जब हम सोयाबीन की फसल को रखेंगे तो हम बहुत लंबे समय तक उसको संरक्षित नहीं कर सकते, लेकिन हम उसके उत्पाद बना के एक तो हम उसको लंबे समय तक संरक्षित कर सकते हैं। दूसरा इसका फायदा ये होता है कि जिन क्षेत्रों में हम सोयाबीन नहीं पहुंच पा रहा है या नहीं उपलब्ध होता है या पैदावार नहीं होती, तो उन क्षेत्रों में भी हम उसको आसानी से पहुंचा सकते हैं।
जी। जी।
तो केवल हम सोयाबीन को ही वैसे एक्सपोर्ट करें या वैसे ही अनाज के रूप में पहुंचाएं, तिलहनी या दलहनी फसलों के रूप में हम पहुंचाएं, तो वो हम बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं पहुंचा पाएंगे। लेकिन यदि हम उसके उत्पाद बनाना जानते हैं और उत्पाद बना के हम दूसरी जगह उसको ऐसे दूर दराज क्षेत्रों में भेजें जहाँ पर वो उपलब्ध नहीं हो रहा, तो वहाँ भी उसकी पूरे साल उपलब्धता बनी रहेगी। क्योंकि आप और हम सब जानते हैं कि सोयाबीन में 40% जो है प्रोटीन होता है और 20% उसमें वसा की मात्रा होती है।
जी।
इसके अलावा इसमें 9 एसेंशियल एसिड्स होते हैं, 9 अमीनो एसिड्स ऐसे होते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक होते हैं।
जी हाँ।
अब एसेंशियल एसिड्स की जब हम बात करते हैं, एसेंशियल प्रोटीन्स की जब हम बात करते हैं, तो हमारे 22 जो प्रोटीन्स क्या होते हैं वो एसेंशियल होते हैं और 8 ऐसे होते हैं जो नॉन एसेंशियल होते हैं। यानी कि प्रोटीन जो हम ले रहे हैं, सामा-, सामान्य भाषा में जब हम प्रोटीन की बात करते हैं तो उसमें भी अमीनो अम्ल जो होते हैं वो जो उसके भाग होते हैं वो वो हमारे लिए बहुत अति आवश्यक होते हैं हमारे शरीर के लिए। तो 9 ऐसे जो हैं अमीनो एसिड्स जो हैं वो उसके अंदर सोयाबीन में इजीली अवेलेबल हैं, इसलिए इसको कंप्लीट फूड बोलते हैं। तो जैसे कि हमारे पास दूध है, गाय, जैसे आपने बताया कि हमारे पास दूध ऑलरेडी है गाय भैंसों का, फिर भी हम सोयाबीन से बना रहे हैं।
जी।
तो सोयाबीन का बनाने का मेन उद्देश्य यही है, एक तो प्रोटीन अवेलेबिलिटी हमें मिल गई और सारे कंप्लीट फूड की तरह वो कंप्लीट पदार्थ की तरह हमें अवेलेबल हो रहा है, इसलिए इसके हम बाय प्रोडक्ट्स बनाना जरूरी समझते हैं।
जी। स्मिता जी, जैसा कि सोयाबीन के बारे में बताया गया है कि ये एशियन फसल है, उसके बावजूद अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज़ में इसे ज़्यादा उपयोग में लिया जाता है। दूसरी बात ये कि इसके बारे में कहा जाता है कि इसका जो प्रोटीन है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, जिसे पचने में थोड़ी सी मुश्किल होती है।
जी।
क्या ये भी एक कारण तो नहीं है कि एशियाई देश इसे थोड़ा सा कम अपना रहे हैं?
नहीं, देखिए पहले तो थोड़ा-सा अज्ञानतावश ऐसा था कि लोगों ने इसको कंज़्यूम नहीं करते थे और थोड़ा-सा इसके अंदर वसा की जैसे हमने मात्रा बताई, क्योंकि आपने देखा होगा कि मूंगफली और सरसों के बाद सबसे बड़ी फसल यही है जिसका कि तेल तैयार किया जाता है।
जी। जी हाँ, ये दलहनी और तिलहनी दोनों फसलों में आता है।
तो इसमें वसा की बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
जी।
तो इसमें वसा की मात्रा अधिक होने के कारण इसका जो टेस्ट है वो उसमें थोड़ा-सा तेल का अंश आता है और वो जो भी हम इसके बाय प्रोडक्ट्स तैयार करते हैं तो वो इजीली पहले एक्सेप्टेबल नहीं थे, लेकिन धीरे-धीरे लोगों में नॉलेज बढ़ी, धीरे-धीरे लोगों ने जाना कि इसका जो प्रोटीन है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में है और बहुत असेंशियल है लेने के लिए, हमारे जो कोशिकाओं की वृद्धि के लिए बहुत अति आवश्यक है।
जी। जी।
तो अब जो है इसकी कंजप्शन जो है वो बढ़ रहा है।
जी।
जैसे कि आपको मैं अपना डाटा बताती हूँ तो 2013 में जो अट्ठाईस हज़ार मैट्रिक टन जो इसका कंजप्शन था वो बढ़ के दो 2015 तक 3000 हो गया।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो इस तरीके से कंजप्शन बढ़ा है क्योंकि लोगों में नॉलेज आई, अवेयरनेस आया और लोगों ने इसको पहचाना कि बहुत अच्छी फसल है जिसको कि और बहुत सस्ती है, इजीली अवेलेबल है, इजीली अफोर्डेबल है, सबसे बड़ी बात।
जी। जी।
तो इसलिए लोगों ने इसके कंजप्शन को करना शुरू कर दिया। तो पहले आपने बिल्कुल सही बोला कि अफ्रीकन अमेरिकन देशों में इसको ज़्यादा कंज्यूम किया जाता था, लेकिन जैसे जैसे रिसर्च हो रही है, जैसे जैसे शोध हो रहे हैं और धीरे धीरे लोगों को इसकी इम्पोर्टेंस के बारे में पता लगने लगा है, तो इसका कंजप्शन डेफिनेटली बढ़ा है।
जी हाँ। जब जब कोई चीज़ मार्केट में आती है, एक तरह से अ, सोयाबीन को हम नया प्रोडक्ट कह सकते हैं हिंदुस्तान के लिए, क्योंकि बहुत पुराना नहीं है, तो उसके साथ कुछ भ्रांतियां भी आती हैं।
जी बिल्कुल। जी जी। जी।
कहा जाता है, इससे पहले कि हम दर्शकों के फ़ोन लें, अ, मैं कुछ चीज़ें क्लियर कर लूँ आपको, इसके बारे में एक भ्रांति है कि अगर पुरुष इसे ज़्यादा लेते हैं, जैसा कि जिम में बताया जाता है कि आप सोयाबीन का दूध लीजिए या सोया पाउडर लीजिए, तो ज़्यादा लेने से उनके जो मेल हार्मोन्स हैं उन पर इसका घातक प्रभाव पड़ता है, क्या ये सही है?
जी। बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, थोड़े तो मिथ हैं इसके अंदर।
जी।
मैंने अभी सारी स्टडीज़, रिसर्च जो स्टडीज़ हुई हैं वो मैंने पढ़ी हैं, तो मैंने ये पढ़ा है और ये जाना है कि जैसा कि मैंने अपने पहले उसमें भी उल्लेख किया कि एक तो इसमें अमीनो एसिड्स बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं, तो ये प्रोटीन इसका बहुत अच्छी मात्रा में होता है।
जी।
आप इसको कह रहे थे कि कॉम्प्लिकेटेड प्रोटीन होता है, कॉम्प्लिकेटेड एक्चुअली प्रोटीन नहीं होता है, इसमें एक ट्रिप्सिन इनहिबिटर मिलता है इसके छिलके में, तो इसका सही तरीके से उपयोग करना हमें आना चाहिए।
जी। जी।
वो ट्रिप्सिन इनहिबिटर को यदि हम हटा देते हैं तो इसका प्रोटीन जो है इजीली डाइजेस्टेबल भी हो जाता है और अब्जॉर्प्शन भी इसका बॉडी के अंदर इजीली हो जाता है। तो एक तो हमें इसका सही तरीके से प्रयोग करना आना चाहिए कि किस तरीके से सोयाबीन को लेना है, ठीक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी। जी।
दूसरा जो आपने बोला कि इसके प्रोटीन लेने से कोई हानि तो नहीं हो जाती है, तो ये ऐसा मिथ है।
जी।
इसका जो प्रोटीन है, जो भी प्रोटीन हम लेते हैं शरीर के अंदर, तो वो हमारे शरीर के अंदर ऊर्जा भी प्रदान करता है।
जी हाँ।
तो इसलिए प्रोटीन हम एक्सेस में भी ले लेते हैं तो वो हमारे लिए नुकसानदायक नहीं होता, क्योंकि जो भी टूट फूट कोशिकाओं की होती है तो उसको ठीक करने के लिए एक तो प्रोटीन का कार्य मेन होता है कि वो उसको ठीक करता है।
हम्म हम्म
जैसे मान लीजिए हमारे कहीं चोट लग गई या घाव हो गया, तो उस समय जो हमारे कोशिकाएँ टूट फूट गई हैं तो उसको हमें रिपेयरिंग के लिए हमें प्रोटीन की आवश्यकता होती है हमारी बॉडी को।
जी।
दूसरा हमारी, क्योंकि जो एक्सरसाइज करते हैं लोग जिम में, जैसा कि आप अभी बता भी रहे थे, तो उन लोगों को अपनी मांसपेशियों को मजबूत करने की भी आवश्यकता होती है और इस तरीके की जो रिपेयरिंग जो है उनमें निरंतर चलती रहनी चाहिए, तो उस समय उनका प्रोटीन कंजप्शन जो है बढ़ जाता है, उनको अति ज़्यादा मात्रा में उस, उनको आवश्यकता होने लगती है, क्योंकि वो मांसपेशियों को मजबूत करना चाहते हैं ताकि वो स्ट्रेंथ उनमें डेवलप हो सके।
जी। जी।
तो ऐसे समय में यदि वो सोयाबीन मिल्क का प्रयोग करते हैं तो वो किसी भी प्रकार से हानिकारक नहीं है।
जी हाँ, और वैसे भी अधिकता तो किसी भी चीज़ की हो, कोई भी चीज़ हो, एक्सेस कुछ भी चीज़ होगी, अति कुछ भी कुछ भी चीज़ होगी तो जरूर कुछ ना कुछ हानि जरूर पहुंचाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल अति एक्स एग्जैक्टली एग्जैक्टली जी जी।
जी हाँ, वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम फिर हाजिर होते हैं, कहीं जाइएगा नहीं, बहुत सारे प्रश्न इंतजार कर रहे हैं दर्शकों के पास में। स्मिता जी, आपने बताया कि इसके बहुत सारे बाय प्रोडक्ट्स बन सकते हैं।
जी।
क्या क्या ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो कि इससे बनाए जा सकते हैं? मैं चाहूँगा दो कैटेगरीज में आप बताएं, कुछ प्रोडक्ट्स तो वो जो कि किसान आमतौर पर बना सकता है बिना किसी प्लांट के, और कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो बड़ी फैक्ट्री या बड़े उद्योग से ही बनाए जा सकते हैं।
जी बिल्कुल, जो आमतौर पे कृषक अपने घर से शुरुआत कर सकते हैं और कुछ नहीं तो वो अपने निजी रोज़ाना की आवश्यकता के अनुसार भी उसको बना सकते हैं छोटे पैमाने पर भी।
जी।
तो उसमें सबसे पहले है आपका सोयाबीन दूध, ठीक है।
जी।
तो सोयाबीन मिल्क आप अपने घर पे आराम से तैयार कर सकते हैं। इसके साथ साथ सोयाबीन का एक पनीर आता है जिसको हम टोफू के नाम से जानते हैं, टोफू प्रचलित है इसका नाम, तो टोफू आप इसको घर में तैयार कर सकते हैं।
जी हाँ।
और इसके साथ साथ आप इसका दही भी बहुत अच्छे तरीके से घर में आप बना सकते हैं। बहुत आसान तरीके हैं इन तीनों चीज़ों को बनाने के। और लेकिन जब व्यावसायिक रूप की हम बात करते हैं तो व्यावसायिक तौर पर तो तेल आपका जो है वो बना सकते हैं, लेकिन वो आपको बहुत बड़े पैमाने पर बनाना होता है तो वो आपका संभव नहीं हो पाता।
जी।
दूसरा आप सॉस है तो सॉ, सॉस भी थोड़ा सा इसका डिफ़िकल्ट पार्ट है, तो वो क्योंकि उसमें किण्वन की क्रिया होती है तो इसलिए उसको आप छोटे पैमाने पे नहीं बना सकते, उसको लार्ज स्केल पे बनाना होता है।
जी। जी हाँ।
तो उसको आप को थोड़ा सा आपको प्रशिक्षण लेना होगा, पूरी तरीके से आपको अपना प्रोजेक्ट तैयार करना होगा, उसके बाद आप उसको प्रारंभ कर सकते हैं। लेकिन हाँ, दूध, दही और पनीर, ये तीन चीज़ें ऐसी हैं जो आमतौर पे किसान अपने घर से शुरुआत कर सकते हैं।
जी। अपने घर से शुरुआत करके उसको व्यावसायिक रूप में उसे काम में ले सकता है, धीरे धीरे बढ़ा सकता है।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल।
तो क्या अगर जैसे मान लीजिए दूध बनाना चाहे आ, किसान, तो किस तरीके से वो शुरुआत करे?
देखिए, दूध बनाना बहुत आसान है। जैसा कि अभी मैं अपनी बात में बोल भी रही थी कि सोयाबीन इसलिए कम कंज्यूम किया जाता है क्योंकि उसमें ट्रिप्सिन इनहिबिटर पाया जाता है।
जी।
लेकिन सोयाबीन को खाने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप पहले उसको भिगो लीजिए।
जी।
भिगोने के बाद आप उसको दूसरे दिन 24 घंटा भिगोने के बाद उसको मसल के उसके छिलके आप अलग कर दीजिए।
जी।
जब आप छिलके अलग कर देते हैं तो वो ट्रिप्सिन इनहिबिटर जो है वो भी उसमें अलग हो जाता है और ये बहुत उपयोगी दूध या जो भी प्रोडक्ट आप बना रहे हैं उसके बाद वो बन जाता है।
जी।
तो सबसे मेन बात सोयाबीन कंज्यूम करने से पहले है कि हम उसको उबाल कर या उसमें उसको भाप में गलाकर या उसको भिगोकर सबसे पहले हम उसके छिलके अलग कर दें, उसके बाद ही हम उसका कोई उत्पाद तैयार करें।
जी। जी।
तो दूध बनाने के लिए भी आप सबसे पहले इसको रात भर भिगो लीजिए, सुबह उठ के आप इसके मसल कर छिलके अलग कर दीजिए। उसके बाद आपके घर में मिक्सी है तो मिक्सी, नहीं तो आपके घर में सिलबट्टा आराम से कृषक भाइयों के घर में मिल जाता है, तो उसमें जिस तरीके से आप चटनी बनाते हैं उस तरीके से सोयाबीन को पीस लीजिए, ठीक है।
जी हाँ।
पीसने के बाद वो आपकी एक पिट्ठी तैयार हो जाएगी, यानी कि वो पिसा हुआ भाग आपका तैयार हो जाएगा।
जी हाँ।
और यदि आप उसके अंदर आपको छः गुना पानी डालना है, जैसे कि आपने यदि एक कटोरी सोयाबीन की पिट्ठी तैयार करी है तो उसमें आप छः कटोरी वही कटोरी जो पिट्ठी तैयार करी वही नाप आप ले लीजिए।
जी।
वैसे कि वैसे छः कटोरी पानी भर के आप उसमें ऐड कर दीजिए, ठीक है।
जी।
उसके बाद आप उसको उबलने के लिए रख दीजिए। जिस प्रकार से आप सामान्यतः अपने घर में दूध को उबालते हैं, उसको उबलने दीजिए। उबलने के बाद आप उसको छान लीजिए।
जी।
जब आप छानेंगे तो आपकी जो वो पिट्ठी थी, जो आपका पिसा हुआ भाग था, वो आपका कपड़े के ऊपर रह जाएगा।
जी।
वो आपका दूध नहीं है, वो आपका सोयाबीन ही है।
जी।
लेकिन जो पानी मिला के उसमें से आपका तैयार हुआ है और जो उबल के आपके सामने आया है छनने के बाद, वो आपका दूध तैयार हो गया है। उस दूध को आप कंज्यूम कर सकते हैं, उसका आप प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे फिर मैं वापस एक बात और आपको ध्यान दिलाऊंगी कि क्योंकि मैं बता रही हूँ कि इसमें वसा की 20% मात्रा होती है, तो आपको थोड़ा सा टेस्ट में उसकी लगेगी, हीक आएगी और थोड़ा सा स्वाद में भी आपको ऐसा लगेगा कि थोड़ा सा किसी ने ऑयल मिक्स कर दिया है, ठीक है ना।
जी। जी हाँ।
तो आप उसको गर्म अवस्था में ना प्रयोग करें। यदि आपको आप उसे ठंडा कर लेते हैं, चिल्ड कर लेते हैं किसी भी तरीके से, आपके पास फ्रिज है या छोटी-छोटी मटकियाँ भी हैं, तो उसके अंदर यदि आप ठंडा कर लेते हैं और उसके बाद आप उसमें वैनिला एसेंस मिला दें या इलायची मिला दें, इस तरीके से उसको थोड़ा सा परिवर्तित कर दें उसके स्वाद को, तो डेफिनेटली आप उसको बहुत अच्छे से प्रयोग में ला सकते हैं।
तो जिस तरीके से जो सामान्य दूध होता है उसे ठीक रखने के लिए, अच्छा रखने के लिए बार बार उसे गर्म करना पड़ता है सुबह शाम, तो क्या इसे भी बार बार गर्म करना पड़ेगा या ये इसमें भी कोई फटने जैसी कोई चीज़ है?
नहीं, नहीं, इसको नहीं, इसको गर्म करने की आपको बार-बार आवश्यकता नहीं है।
जी।
इसको यदि आपने सुबह गर्म कर दिया है तो उसके बाद आप इसको ठंडा कर लीजिए, क्योंकि ठंडा ही ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा और ये इसमें फटने का अंदेशा नहीं रहता, जैसे कि सामान्य दूध हमारा फट जाता है।
जी हाँ। जी हाँ।
इसी कारण आप शायद ये मुझसे प्रश्न पूछ रहे हैं कि जैसे गर्मी का मौसम है और आपने रख दिया तो इसको क्या बार-बार गर्म करना पड़ेगा ताकि ये फटे नहीं, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं होता।
जी हाँ।
इसको आप बना के रख सकते हैं और जैसा मैंने अभी पहले भी बोला कि इसको जितना ठंडा आप प्रयोग में लेंगे उतना ही अच्छे से आप इसको प्रयोग में ले सकते हैं और उतना ही ज़्यादा ये स्वाद आपको लगेगा।
स्मिता जी, आपने एक तरफ दूध कर दिया, दूसरी तरफ बचा पिट्ठी जिसे आप बोल रही हैं, जो जिसमें से निचोड़ के हमने इसे निकाला है, क्या वो पिट्ठी भी किसी काम आती है या उसे फेंक देना चाहिए?
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। नहीं, आप उसको फेंकिए मत। यदि आप चाहते हैं तो आप उसके सैंडविचेस बना सकते हैं घर में, या आप कोई नमकीन तैयार करना चाहते हैं तो आप उसमें प्रयोग ले सकते हैं।
जी।
और नहीं आपको लगता है कि नहीं मुझे नहीं लेना, तो आप उसको पशुओं के आहार में डाल सकते हैं।
जी हाँ। जी।
पशुओं के जो भी चारा दे रहे हैं आप, जो भी बंटा उसको दे रहे हैं, यदि आप उसके अंदर उसको शामिल कर लेते हैं तो उनके लिए भी वही पोषक तत्व जो है उनके लिए भी अवेलेबल हो जाएंगे।
जी हाँ।
जैसे कि इसमें प्रोटीन है, मैं बार-बार कह रही हूँ, लेकिन आपको जान के आश्चर्य होगा कि इसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट्स भी बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं, जैसे फास्फोरस है, मैग्नीशियम है, सेलेनियम है, ये भी इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में मिलते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो बहुत अधिक पौष्टिक पौष्टिक है ये, तो आप उसको जानवरों को भी दे सकते हैं और नहीं तो आप उसका दूसरी तरीके से नमकीन वगैरह बनाने में भी प्रयोग कर सकते हैं। तो वो पिट्ठी भी आपके लिए बेकार नहीं है, उसको भी आप वापस रीयूज़ कर सकते हैं।
दूध से दही ठीक उसी तरीके से बनेगा जैसे हमारे सामान्य दूध से दही बनता है?
जी बिल्कुल, बिल्कुल। जैसे आपने इसका दूध तैयार कर लिया, जो मैंने आपको विधि बताई उसका आपने दूध तैयार कर लिया और दूध तैयार करने के बाद आपके घर में जो सामान्य जामन होता है, जिससे कि आप घर में सामान्य रूप से दही जमाते हैं, वही जामन का प्रयोग करते हुए आप इसके दूध में डाल दीजिए और उसके बाद उसको आप जमाने के लिए रख दीजिए।
जी। जी।
तो उतनी ही देर में जैसे कि अपना सामान्य दही जमता है, उतने ही दो चार घंटे के अंदर जो है आपका ये दही भी तैयार हो जाएगा और ये भी वैसे ही पौष्टिक होगा क्योंकि इसके अंदर सारे गुण अवेलेबल हैं।
जी। जी हाँ।
तो बहुत गुणकारी, बहुत स्वास्थ्यवर्धक और बहुत अच्छा दही आपके लिए तैयार हो सकता है। आप चाहें तो बहुत आसानी से इसको तैयार कर सकते हैं घर में।
जी हाँ, दही हो गया। और पनीर जब हम इसका बनाना चाहेंगे तो?
जी, पनीर जब हम बनाना चाहते हैं तो जैसा कि मैंने आपको दूध की विधि बताई, वही दूध की विधि को आप पुनः प्रयोग करेंगे। एक बार मैं फिर दर्शकों के लिए बता देती हूँ कि सबसे पहले आप सोयाबीन लीजिए, उसको 24 घंटे तक आप भिगो के रखिए, उसको मसल के उसके छिलके अलग कर दीजिए, ठीक है।
जी।
उसके बाद उसको पीस लीजिए। पीसने के बाद जो आपकी पिट्ठी तैयार हुई है, जितनी तैयार हुई है उसमें उसका छः गुना पानी उसमें ऐड कर दीजिए।
जी।
अब यहाँ पे हम छः गुना पानी ऐड कर रहे हैं तो आप समझ लीजिए कि कितना सस्ता पड़ेगा हमको, क्योंकि वैसे आप यदि दूध लेते हैं तो आपको पनीर बनाते हैं एक किलो का तो आपको डेढ़ सौ दो सौ ग्राम से ज़्यादा नहीं बैठता है, है ना।
जी हाँ। जी।
और लेकिन इसमें आप छः गुना पानी और मिला के उसको छः गुना अधिक कर रहे हैं अपने दूध को, तो उसकी मात्रा भी आपकी बढ़ गई है और बहुत सस्ता आपको इसका टोफू पड़ता है।
जी हाँ।
बाज़ार में जब आप पनीर लेने जाते हैं तो आपको साठ रुपये का ढाई सौ ग्राम दो सौ ग्राम इस तरीके से मिलता है, तीन सौ रुपये किलो में को लगता है कि मिलता है, लेकिन बिल्कुल, लेकिन इसका जो हम घर में तैयार करते हैं तो वो हमारे बीस रुपये में ढाई सौ ग्राम तैयार हो जाता है।
जी हाँ। जी हाँ, लगभग यही भाव।
एक तो ये इसका फ़ायदा है। दूसरा इसका जो मैं विधि बता रही थी बीच में मैं दूसरे उस पर आ गई, तो उस तरीके से जब आपने दूध तैयार कर लिया, पिट्ठी पीस ली, छह गुना पानी मिला दिया और फिर उसके बाद इसको बॉईल किया।
जी हाँ।
बॉईल करने के बाद आपने इसको छाना कपड़े पर, पिट्ठी को ऊपर से अलग कर लिया, जो नीचे छना हुआ भाग आया वो आपका दूध आया।
जी।
अब इस दूध के अंदर आप चाहें तो साइट्रिक एसिड का भी प्रयोग कर सकते हैं और आप चाहें तो सामान्य रूप से जो अपन नींबू का प्रयोग करते हैं घर में दूध को फाड़ने के लिए, उसी नींबू को आप इसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी हाँ।
साइट्रिक एसिड आपको किसी भी प्रोविजन स्टोर पे आराम से मिल जाता है।
जी हाँ।
आप जहाँ से अपना अनाज और दैनिक सामान लेती हैं उस प्रोविजन स्टोर पे भी आप साइट्रिक एसिड मांगेगी तो आपको उपलब्ध हो जाएगा, कोई विशेष चीज़ नहीं है, है ना। तो वो आप लेके उसका एक किलो के अंदर आपको एक छोटी चाय की चम्मच इस्तेमाल करनी है, वो होती है इक्विवेलेंट टू पाँच ग्राम के।
जी।
तो एक छोटी चाय की जो चम्मच होती है उसको लेवलिंग कर लीजिए और एक किलो दूध में वो इतनी मात्रा आप डाल दीजिए तो आपका दूध फट जाएगा। अदरवाइज आप नींबू का इस्तेमाल कर रही हैं तो एक लीटर में आप एक नींबू डाल दीजिए, आपका दूध फट जाएगा, ठीक है।
जी।
वो जो दूध फटेगा तो अगेन आपको उसको छानना है, ठीक है।
जी हाँ।
और छानने के बाद अब जो ऊपर वाला भाग है उसको आपको किसी भी पत्थर से या किसी भारी चीज़ से दबा के और उसका आपको पनीर बनाना है। और जो नीचे पानी आया वो आपका वेस्टेज है, लेकिन उसको आप चाहें तो गाय भैंसों को पिला भी सकती हैं या दूसरे रस्सा वस्सा बनाने के काम में ले सकती हैं। लेकिन जो वो ऊपर अब जो भाग आया है फाड़ने के बाद कपड़े पे ऊपर जो भाग आया है ठोस भाग, वो आपका पनीर है, उसको आप यूज़ कर सकती हैं।
जी। आप इसे टोफू बोल रही हैं, क्या थोड़ा टफ होता है ये जो दूसरा पनीर है उससे?
जी बिल्कुल।
क्या इसमें क्या फ़र्क है इस दूसरे?
हाँ, ये थोड़ा-सा हार्ड होता है, सामान्य पनीर थोड़ा-सा सॉफ्ट होता है, मुलायम होता है।
जी हाँ। जी हाँ।
और अ, क्योंकि इसमें अगेन वसा है तो इसमें थोड़ा-सा टेस्ट डिफ़र होता है इसका, थोड़ा-सा अलग अ, टेस्ट में होता है।
जी हाँ।
लेकिन ये बहुत आसानी से आजकल प्रयोग किया जाने लगा है क्योंकि आपको अ, पता है कि आप और हम और आजकल सब जने जो है बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं।
जी हाँ।
तो जो सामान्य पनीर जी, जी।
स्मिता जी रोकना चाहूंगा, एक बार एक दर्शक हैं इस समय जो आपसे रूबरू होना चाहते हैं अपने प्रश्न के साथ।
जी, जी।
जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज?
हेलो।
जी
हेलो।
जी प्रश्न पूछिए, हम सुन पा रहे हैं आपकी आवाज को।
मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि जो जिम के अंदर सोया मिल्क के लिए जो बोला जाता है तो ये सोया मिल्क कहाँ तक ज़्यादा सही होगा?
जी हाँ, वही प्रश्न है। मैंने बताया कि एक भ्रांति है कि सोया मिल्क या सोया पाउडर जिम में लोग रिकमेंड करते हैं लेने के लिए, तो वो ठीक है या क्या है, बताइए।
जी, जी। जी, जी। देखिए, सोयाबीन से जो मिल्क बनाना मैंने आपको बताया भी अभी, वो बहुत ज़्यादा उपयोगी है, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन मिलता है, कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल नहीं मिलता है, इसलिए इसको हार्ट के जो पेशेंट्स हैं वो इजीली कंज्यूम कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो डायबिटिक पेशेंट्स होते हैं उनके लिए भी बहुत अधिक उपयोगी होता है, क्योंकि कार्बोस की मात्रा जो है इसमें बहुत कम मिलती है।
जी।
यदि आप एक कप दूध का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे मात्र आपको दो सौ, अ, टू नाइन्टी एट जो कैलोरीज हैं वो मिलती हैं, लेकिन आपको 18 ग्राम जो है प्रोटीन मिलता है। तो वो बहुत ज़्यादा उपयोगी है, बहुत इजीली आपको प्रोटीन मिल जाता है और बहुत चीपर यानी कि इजीली अफोर्डेबल सस्ता प्रोटीन आपको मिल रहा है, जो कि आपके सेहत के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो इसलिए जिम वालों के लिए एडवाइजेबल है कि वो इसका प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में करें, उन्हें इसके लिए से, इसको लेने से कोई हानि नहीं, अपेक्षाकृत उनको लाभ होगा, तो उनको ज़रूर लेना चाहिए।
एक और चीज है सोया आटा, वो क्या चीज है और क्या काम आता है?
जी बिल्कुल। देखिए, सोया आटा जैसे कि हम बोलते हैं कि डायबिटिक पेशेंट्स को जो है अ, मिल मिश्रित आटे का ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि उनको कार्बोहाइड्रेट जो है कम मात्रा में लेना चाहिए, क्योंकि उनको ऑलरेडी शर्करा है और कार्बोहाइड्रेट भी एक शर्करा का ही रूप है और उससे उनको शुगर लेवल जो है बढ़ रहा है।
जी हाँ।
और जो सामान्य तौर पे हम आटा खाते हैं तो उसके अंदर हमें कैलोरीज भी ज़्यादा मिलती हैं।
जी।
तो जो भी फैटी लोग हैं, जिनका वेट ज़्यादा है, या जो डायबिटिक हैं या जो हार्ट पेशेंट हैं जिनको कोलेस्ट्रॉल कम लेना है, तो ऐसे लोगों को सोयाबीन बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है।
जी। जी।
क्योंकि डायबिटिक पेशेंट यदि सोयाबीन का आटा लेता है तो उसको कार्बोहाइड्रेट की जो मात्रा है वो कम मिलती है और कैलोरीज जो है उसको कम मात्रा में मिलती हैं। बहुत ज़्यादा कैलोरीज हमें नहीं लेनी चाहिए, सबके लिए एक निश्चित कैलोरीज होती है, उसी कैलोरीज का हमें प्रयोग करना चाहिए।
जी हाँ।
एक दूसरा, लेकिन हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि जब हम सोयाबीन आटे का बात कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि हमें सिंपल सोयाबीन का आटा खाना है, इसका रेशो होता है वन इज टू टेन का, यानी कि दस, हाँ जी, दस किलो आप आटा लीजिए, उसमें एक किलो सोयाबीन का ही आपको प्रयोग करना है।
जी। जी हाँ, मतलब उसे मिश्रित करके ही आप खा रहे हैं।
लेकिन पुनः मैं यहाँ पे वापस ध्यान दिलाना चाहूँगी कि सोयाबीन को पहले भिगो लें, उसके छिलके हटा लें, उसके बाद उसको सुखा लें धूप में, उसके बाद उसको पिसवाएं ताकि वो आपके लिए उपयोगी बन सके।
जी हाँ। स्मिता जी, एक और दर्शक हैं इस समय जो कि रूबरू होना चाहते हैं आपसे। जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज?
जी बिल्कुल।
हाँ जी।
जी पूछिए प्रश्न।
हेलो।
जी हाँ, प्रश्न पूछिए।
सोयाबीन साबुत खाया जाता है या भिगो के खाया जाता है, कैसे खाते हैं इसको?
कहां से बोल रहे हैं आप?
Jaipur.
Jaipur से बोल रहे हैं। स्मिता जी वो पूछना चाह रहे हैं सही तरीका क्या है खाने का?
जी।
कई अंकुरित सोयाबीन भी खाए जाते हैं, मैं चाहूंगा कि आप उन्हें जवाब दें।
जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, जब भी आपको सोयाबीन का प्रयोग करना है तो सोयाबीन को डायरेक्ट नहीं खाया जाता, इसको हमेशा मॉइस्ट के अंदर, यानी कि आप चाहे भाप में इसको पकाएं, चाहे आप इसको उबालें, चाहे आप भिगोएं, कहीं ना कहीं इसमें पानी का प्रयोग होना ही चाहिए।
जी।
पानी का जब प्रयोग होता है तो इसका छिलका फट जाता है, हट जाता है, और इसको जब आप रात भर भिगो लेते हैं तो बहुत आसानी से इसको मसल कर आप इसके छिलकों को अलग कर सकते हैं। क्योंकि पहले भी जैसे मैं अभी अपनी बात में बता रही हूँ कि उसमें ट्रिप्सिन इनहिबिटर होता है जो कि इसके प्रोटीन को शरीर में अवशोषित नहीं होने देता।
जी।
तो यदि हमें इसके प्रोटीन का साथ ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाना है, अपने शरीर में ज़्यादा से ज़्यादा इसके प्रोटीन को अवशोषित करवाना है, तो हमें उसको हटाना होगा। तो हमें छिलका यदि पूरी तरह से हम हटा देते हैं तो वो जो है इजीली डाइजेस्टेबल हो जाता है और उसका प्रोटीन जो है हमें पूरी तरीके से शरीर में अवशोषित हो जाता है। तो इसका सही तरीका है कि आप इसको या तो भाप में गलाएं या आप इसको रात भर भिगो के इसके छिलके हटाएं, तभी आप इसका प्रयोग करें तो आपके लिए ज़्यादा गुणकारी और अच्छा रहेगा, पौष्टिक रहेगा।
आज हम चर्चा कर रहे हैं सोयाबीन या सोया प्रोडक्ट्स के ऊपर, सोयाबीन से बनने वाले उत्पाद के ऊपर, उनसे किस तरह से बनाएं और किस तरीके से उनसे मुनाफा कमाएं। अगर आप भी इस बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो जीरो एक सौ इकतालीस चार सौ इक्यावन इक्यावन जीरो तीन पर फोन करके सीधे हमसे या हमारे एक्सपर्ट से संवाद कर सकते हैं। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार से एक दर्शक इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। जी राम राम साहब।
राम राम साहब। साहब मैं Jaipur से मनोज शर्मा बोल रहा हूँ।
जी मनोज जी।
साहब मेरा आज का सवाल ये है, ये जो सोया मिल्क और जो सोया पनीर होता है उसका प्लांट लगाया जा सकता है क्या?
स्मिता जी।
जी हाँ। <clears throat> सोया मिल्क का आप अपने घर में व्यावसायिक रूप से भी शुरू कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको एक प्रोजेक्ट तैयार करना पड़ेगा, एक रूपरेखा तैयार करनी पड़ेगी। आपके घर में कितनी जगह है, आप कितने जगह पे बनाना चाहते हैं, कितने क्विंटल्स का आप तैयार करना चाहते हैं, आपको मार्केट कहाँ से मिल सकता है, इस किससे आपको टाई अप करना है, इस तरीके की सारी बातें आप उसमें बता सकते हैं। कितना लागत उसमें आएगी, किस किस तरीके की लागत आएगी, मशीनरीज की लागत कितनी आएगी, मैन पावर्स कितना आपको देना पड़ेगा।
जी।
तो इस प्रोजेक्ट इस तरीके का एक प्रारूप तैयार करके आप चाहें तो किसी बैंक में भी सबमिट कर सकते हैं और उस पर लोनिंग लेकर भी आप घर में एक व्यवसाय के रूप में इसको शुरुआत कर सकते हैं, कोई डिफिकल्ट बात नहीं है। और इसका यदि आप प्रशिक्षण लेना चाहें तो वो प्रशिक्षण भी आप कहीं से प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि Jaipur के अंदर कृषि विज्ञान केंद्र चोमू, जहाँ से मैं आई हूँ, तो वहाँ पर भी आप आकर इसके प्रशिक्षण के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि जो भी व्यवसाय आप शुरू करना चाहते हैं तो बहुत आवश्यक है कि पहले आप उसके बारे में पूरी जानकारी ले लें, व्यवसायिक रूप से शुरू करने से पहले किस प्रकार से बन रहा है या क्या।
जी हाँ, उसकी ट्रेनिंग, उसका प्रशिक्षण बहुत जरूरी है, उसमें क्या प्लस है क्या माइनस है।
जी बिल्कुल, प्रशिक्षण प्राप्त करना बहुत आवश्यक है। बिल्कुल।
जी हाँ, एक और दर्शक हैं स्मिता जी इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद। जी राम राम साहब।
जी।
हाँ जी, राम राम साहब।
जी
जी मेरा प्रश्न ये है कि बच्चों को किस प्रकार सोयाबीन खिलाया जाए?
जी।
जी हाँ, बहुत अच्छा प्रश्न है। युवाओं की बात हमने कर ली, लेकिन बच्चों से कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए?
जी। जी जी बिल्कुल।
स्मिता जी।
देखिए, आजकल तो सोयाबीन का इतना ज़्यादा प्रचलन हो गया है कि सोयाबीन की नमकीन, सोयाबीन के बिस्किट्स, सोयाबीन के स्टिक्स और सोयाबीन की आइसक्रीम तक भी तैयार करके बाज़ार में आने लगी है। तो आप चाहें तो बाज़ार से भी ले सकते हैं, आप चाहें तो स्वयं भी इसको घर में बना सकते हैं। बहुत आसान है, जैसा कि मैंने आपको पहले दूध बनाना बताया, पहले आप दूध तैयार कर लीजिए या आप इसका पनीर तैयार कर लीजिए। और बच्चों को जब खिलाने की बात है तो आप इसके पनीर को जो हम जिसको हम टोफू कह रहे हैं, उसके आप सैंडविचेस तैयार कर सकते हैं, उसको आप आटे में मल के उसके परांठे बना सकते हैं, आप उसके कुछ भी जो भी कटलेट बना सकते हैं, आप को किसी भी प्रकार से उसको प्रयोग कर सकते हैं। जैसे कि साधारण पनीर का आप लोग प्रयोग करते हैं घर में, उसी तरीके से आप प्रयोग करके और बच्चों को खिला सकते हैं। और कुछ नहीं तो उसको आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है, छः महीने के बाद ही आपको यदि उसको खिलाना है, जैसे उसका आहार शुरू होता है ठोस आहार, तो उसमें भी आप इसके टोफू को हल्के हाथों से मसल लीजिए और उसमें हल्का सा नमक और काली मिर्च का इस्तेमाल करते हुए, या काली मिर्च ना भी डालिए तो हल्का सा नमक का इस्तेमाल करते हुए भी आप उसको थोड़ी थोड़ी मात्रा में, जैसे उबला आलू खिलाते हैं, इस तरीके से आप इसको खिला सकते हैं।
धीरे धीरे इसको प्रारंभ कर सकते हैं, स्टार्ट कर सकते हैं।
बिल्कुल आदत डाल सकते हैं बच्चे में।
जी हाँ, एक और दर्शक हैं स्मिता जी इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं।
तो
जी राम राम साहब।
जी।
सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज?
जी सर।
जी, प्रश्न पूछिए।
हेलो।
जी हाँ, प्रश्न पूछिए।
जी सर, प्रश्न ये है कि जो सोयाबीन के मतलब जो प्रोटीन है ना,
जी
तो उसको मतलब किस हिसाब से यूज़ में लें, मतलब भिगो के खाएँ या फिर मतलब ऐसे डायरेक्ट सब्जी बना के मतलब।
स्मिता जी, आपने लोगों को बता दिया है कि इसमें प्रोटीन है, बहुत पौष्टिक है, तो लोग कैसे बनाते हैं उसके बजाय सीधा पूछ रहे हैं इसे हम कैसे खाएं, क्या इसकी सब्जी बनाई जा सकती है?
जी जी। जी हाँ, बिल्कुल बनाई जा सकती है। आपने आजकल देखा होगा न्यूट्री नगेट्स बहुत ज़्यादा बाज़ार में मिल रहे हैं, इसकी बढ़िया बाज़ार में आ रही हैं।
जी हाँ।
और नहीं तो आपके पास यदि सोयाबीन उपलब्ध है तो आप इसको भिगो के और उसके जिस प्रकार से इसके छिलके हटा के और जैसे अपन सामान्य तौर पे सब्जी बनाते हैं उस तरीके की सब्जी की तरह भी खा सकते हैं, इसको अंकुरित करके भी खा सकते हैं। और नहीं तो इसके जो बाय प्रोडक्ट्स मैं अभी आपको बता रही हूँ कि इसका पनीर है, इसका दही है, तो वो बनाकर भी आप इसको बहुत अच्छी तरीके से प्रयोग में ले सकते हैं। तो बहुत आसान है, आप इसका प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा करिए।
एक निवेदन मैं मेरे दर्शकों से, हमारे दर्शकों से कर दें कि जब भी आप फोन लगाएं तो अपने टीवी के वॉल्यूम को कम कर दें और थोड़ा सा अच्छे जगह पे खड़े होकर जहां नेटवर्क अच्छा आ रहा हो वहां से बात करें, जिससे हम आपकी बात अच्छे से समझ पाएं और आप हमारी बात को अच्छे से सुन पाएं। एक और दर्शक हैं जो कि इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज?
जी बताएँ सर।
जी आप पूछिए प्रश्न, आप पूछिए, कैसे हैं आप?
मैं मैं ये ये चाह रहा हूँ सर कि मैं हमारे ज़मीन है उस पर हम सोयाबीन का बीज लगा के और उत्पादन करना चाह रहे हैं और इस सोयाबीन को हम अपने यूज़ में लेना चाह रहे हैं।
जी जी जी
जी।
जैसे मिल्क है और इस तरह की।
कितनी जमीन है आपके पास में?
ज़मीन तो सर हमारी तीस बीघा है।
जी, और अभी आप उस पर क्या उगा रहे हैं?
अभी हमारी ज़मीन मैंने अभी उस पर कल्टी लगवाया है फलाव जो है ना वो हकवा के और वो पड़त ज़मीन है उसको हमने कंप्लीट किया तो गड्ढा लगाने का विचार है।
जी। हाँ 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 ठीक है। अभी तक आप पारंपरिक खेती करते आ रहे थे, आप चाहते हैं कि अब सोयाबीन की खेती करें।
जी।
जी हाँ, एक जादुई बीज भी सोयाबीन को कहा जाता है। आ, आ, स्मिता जी।
<laughs> जी, ज़रूर। देखिए, एक तो इसमें ये ध्यान रखने की बात है कि आपके वहाँ पे वर्षा कितनी होती है, क्योंकि सिंचित और असिंचित दोनों क्षेत्रों में की जा सकती है, लेकिन जहाँ पे वर्षा ज़्यादा होती है, 1200 मिलीमीटर तक बारिश वाली जो जगह होती है, उन क्षेत्रों में इसको ले सकते हैं। और दूसरा, इसकी जो ज़मीन है, जो आपकी मिट्टी है, वो आपकी भारी होनी चाहिए, काली होनी चाहिए, दोमट होनी चाहिए और उसमें पानी का निष्कासन बहुत अच्छा मात्रा में होना चाहिए, भराव नहीं होना चाहिए, तब आप सोयाबीन की खेती कर सकते हैं। जैसे झालावाड़ है, Kota है, उत्तर प्रदेश है, हाड़ौती बेल्ट पूरी, तो वहाँ पे इसको को मध्य प्रदेश है तो वहाँ पे इसको लिया जा सकता है।
जी हाँ, हाड़ौती बेल्ट पूरी, जी हाँ जी हाँ
और आपकी भूमि की जो है वो मिट्टी जो है वो क्षारीय और बहुत ज़्यादा अम्लीय नहीं होनी चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और आपको पीएच उसका टेस्ट कराना पड़ेगा अपनी मिट्टी का, वो 7 से लेके 7.5 तक यदि आपकी मिट्टी का पीएच है तो आप इसको ले सकते हो। और आपके पास यदि सिंचाई की व्यवस्था अच्छी है तब आप इसको ले सकते हो। और आपकी मिट्टी तो आपको जैसा मैंने बताया कि भारी मिट्टी है तो, तो तभी आप इसको की खेती कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते।
जी हाँ, और इसके अलावा भी अगर आपको कोई और समस्या है तो आप अपने नज़दीक के कृषि विज्ञान विकास केंद्र पर विज्ञान केंद्र पर जाकर अपनी मिट्टी की जांच करा सकते हैं और वहाँ के अधिकारियों से मदद ले सकते हैं।
बिल्कुल।
एक और दर्शक इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं।
जी जी।
जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी
हाँ हाँ सर मैं हेलो।
जी हाँ, हम सुन पा रहे हैं हम आपकी आवाज।
हेलो मैं दानसोद तहसील सरवाना से बोल रहा हूँ मोर सिंह भाटी।
जी भाटी जी,
हाँ सर। हाँ मैं ये पूछना चाहता हूँ ये सोयाबीन का ये कैसे कैसे सेवन किया जाता है ये पूछना चाहता हूँ।
पूछिए प्रश्न। कैसे सेल किया जाता है, कैसे बेचा जाता है?
हाँ सर। ये कैसे मिला के खाया जाता है ये ये पूछना चाहता हूँ सर।
अच्छा।
स्मिता जी, सबका सिर्फ यही प्रश्न है कि हम खाना चाहते हैं, हमें प्रोटीन चाहिए, हमें बताइए तरीका किस तरह से खाया जाता है।
जी, मैं आपको पुनः एक बार बता देती हूँ। आप जब भी सोयाबीन को इस्तेमाल करना चाहें, चाहे वो आप आटे के रूप में इस्तेमाल करना चाहें, आप सब्जी के रूप में इस्तेमाल करना चाहें, आप पनीर के रूप में करना चाहें, आप इसके दूध को करना चाहें, आप इसके दही को करना चाहें, तो सबसे पहला जो पॉइंट है कि आप इसको रात भर भिगोएं। भिगोने के बाद इसको मसल के इसके छिलके को अलग कर लें। अलग करने के बाद आप इसके बाय प्रोडक्ट्स जो अभी मैंने बताए, या तो आप उस रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप इसका आटा पिसवा के भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके आटे से आप केक, पेस्ट्रीज, बिस्किट्स, इस तरीके की चीज़ें बनाकर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी
और केवल सोयाबीन है तो उसको भी पहले आप भिगो लीजिए, छिलके हटा लीजिए, उसके बाद आप इसको अंकुरित करके भी खा सकते हैं और चाहें तो इसको सब्जी के रूप में तैयार करके भी खा सकते हैं। जैसे कि हम चने की सब्जी बनाते हैं, चौले की सब्जी बनाते हैं, तो उसी तरीके से आप इसको उबाल लीजिए थोड़ा सा।
जी।
उबालने के बाद ये सॉफ्ट हो जाएंगे। उसके बाद आप जिस प्रकार दूसरी सब्जियां बनाते हैं उसी तरीके से इसको बना के प्रयोग में ले सकते हैं।
एक और दर्शक हैं जो काफी देर से इंतजार कर रहे हैं आपसे जुड़ने के लिए। जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज?
जी।
जी प्रश्न पूछिए।
हेलो।
जी हाँ, सुन पा रहे हैं आपकी आवाज को, अपना प्रश्न पूछिए।
हाँ जी सर सुन पा रहा हूँ ना आपकी आवाज़?
जी
हेलो।
जी हाँ, अपना प्रश्न पूछिए सर।
हेलो।
राम राम सा।
जी, अपना प्रश्न पूछिए।
हाँ जी, सुन पा रहा हूँ आप जो। सर मेरा नाम अर्जुन राम Alwar से नहीं हूँ, मैं अर्जुन राम जालोर से हूँ।
जी अर्जुन जी,
हेलो। जी सर, मैं मेरा ये जिला आपने गलत लिख दिया है, मेरा नाम अर्जुन राम है, जालोर से हूँ मैं, Alwar से नहीं हूँ।
ठीक है अर्जुन जी, हम इसको सुधार।
जी सर, मेरा प्रश्न ये है कि अपने सोयाबीन से क्या क्या मतलब खाने की चीज़ बना सकते हैं अपन?
अच्छा जी।
स्मिता जी,
देखिए सोयाबीन से आप सोयाबीन का दूध बना सकते हैं, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया। सोयाबीन से आप सोयाबीन का पनीर बना सकते हैं, सोयाबीन टोफू जिसे बोलते हैं वो बना सकते हैं आप। इसके साथ साथ हम सोयाबीन का दही बना सकते हैं, ठीक है। तो दही भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं घर में। इसकी आइसक्रीम बना सकते हैं, इससे आटा बना सकते हैं, सोया स्टिक बना सकते हैं, इसकी बहुत सारी नमकीन बना सकते हैं। और नहीं तो आप इसको अंकुरित करके और इसको जिस तरीके से सोयाबीन मिल रहा है उसी रूप में भी आप सोयाबीन का इस्तेमाल कर सकते हैं।
आज के इस कार्यक्रम के बाद सोयाबीन के प्रोडक्ट की मांग जरूर बढ़ जाएगी, इतना मुझे लग रहा है।
<laughs> बिल्कुल।
एक और दर्शक है जो शायद इसी बारे में आपसे पूछना चाह रहे हैं।
जी जी जी।
जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी
जी सर।
प्रश्न पूछिए।
हाँ सर, मैं ये धौलपुर बसेड़ी से बोल रहा हूँ।
जी,
मैं सौर ऊर्जा के बारे में कुछ आपसे पूछना चाहता हूँ कि सौर ऊर्जा को कैसे मतलब डेवलप करते हैं, कैसे दिया जाता है, इसका मतलब क्या है, कनेक्शन कैसे मिलता है हमको?
क्या शुभ नाम है आपका?
मेरा नाम दामोदर शर्मा है।
शर्मा जी, आज हम आपको इस बारे में जवाब नहीं दे पाएँगे क्योंकि आज का जो हमारा कार्यक्रम है वो केवल सोया प्रोडक्ट, सोया उत्पाद पर है। नेक्स्ट टाइम जब भी इस प्रकार के हमारे एक्सपर्ट हमारे साथ होंगे तो अवश्य आप एक बार ट्राई कीजिएगा, आप हमसे फ़ोन कर लीजिएगा, उस समय हम आपको आपके इस प्रश्न का जवाब दे पाएंगे। एक और दर्शक इस समय हमारे साथ। जी राम राम साहब।
एक्सरसाइज करो। याद कर लो।
जी प्रश्न पूछिए, सुन पा रहे हैं हम आपकी आवाज को, समय बहुत कम है।
तो बात।
वही एक निवेदन मैं आप सभी लोगों से करना चाहता हूं कि अपने टीवी के वॉल्यूम को उस समय बंद कर दें जिस समय आप हमसे बात कर रहे हो। जी सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज? शायद नेटवर्क की समस्या है, उन तक हमारी आवाज नहीं पहुंच पा रही।
जी।
जी स्मिता जी, जैसा कि मैंने बताया कि लोगों में जागृति आ रही है, धीरे धीरे पूछ रहे हैं।
जी।
आपने एक बात बताई कि सोयाबीन की मतलब सोया आइसक्रीम भी अब मार्केट में अवेलेबल है, किस प्रकार से उसका प्रोडक्शन किया जा सकता है?
जी बिल्कुल, बिल्कुल। जी, इसमें आप घर पे भी चाहें तो इसके सोयाबीन के दूध तैयार करके सोयाबीन की आइसक्रीम बना सकते हैं।
जी,
इसका सेम प्रोसीजर है जो दूध का मैंने आपको बताया।
दूध के बाद वाला प्रोसेस।
दूध के बाद के प्रोसीजर में दूध आपने तैयार कर लिया, उसके बाद आपने दूध को गर्म कर लिया। गर्म करने के बाद आप इसके अंदर जो भी कुछ फ्रूट्स पल्प यदि ऐड करना चाहें।
अच्छा, एक चीज मैं छोटी सी पूछना चाहता हूँ, जिस प्रकार से सामान्य दूध को गर्म करते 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 वो गाढ़ा होता चला जाता है, क्या ये भी गाढ़ा होता चला जाता है?
जी जी। जी। नहीं, ये गाढ़ा नहीं होगा, ये वैसा ही रहेगा जैसा था, लेकिन हम इसको गाढ़ा करने के लिए हम इसमें कस्टर्ड पाउडर का प्रयोग कर लेते हैं, हम इसमें फ्रूट पल्प का प्रयोग कर लेते हैं, जो भी आम का मौसम है या जो भी आपके पास फल अवेलेबल हैं तो आप उनका पल्प निकाल सकते हैं और उसको इस दूध के अंदर मिक्स करके और बहुत अच्छी आइसक्रीम आप घर पे जैसे सामान्य आइसक्रीम को जमाते हैं उस तरीके की आइसक्रीम आप इसे तैयार कर सकते हैं।
जी। जी हाँ। जी हाँ।
इसका वापस पुनः वही बात आ गई कि इसमें क्योंकि प्रोटीन बहुत ज़्यादा है, पौष्टिक है, पौष्टिक तत्व बहुत है।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। एक दर्शक हैं इस समय हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं, काफी देर से प्रयास कर रहे हैं इसलिए रोकना पड़ रहा है आपको।
जी बिल्कुल। जी।
जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं हमारी आवाज?
नहीं नहीं।
हेलो।
जी।
हेलो।
जी प्रश्न पूछिए, हम आपको सुन पा रहे हैं।
मेरा प्रश्न है कि सोयाबीन से हम मतलब कौन कौन से रोगों को से लड़ सकते हैं?
क्या शुभ नाम है आपका?
मेरा नाम ज्योति है, Jaipur से केवीके केंद्र।
ज्योति, आप Jaipur से बोल रही हैं, एक बार दोबारा से अपना प्रश्न दोहराएं।
मतलब है ना, जो सोयाबीन होती है उसको भिगोकर खाए तो कौन से रोगों से मुक्ति हो सकती है?
जी। जी हाँ, छोटे बच्चे हैं शायद कोई, लेकिन अच्छा प्रश्न पूछ रहे हैं, कौन-कौन से रोगों से हमें मुक्त, मुक्ति मिल सकती है अगर हम सोयाबीन को भिगोकर खाते हैं तो?
जी। बहुत बहुत अच्छा प्रश्न किया।
जी।
आप इससे कैंसर में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको आर्थराइटिस है तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कुपोषण है तो उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कोलेस्ट्रॉल का लेवल शून्य है, इसलिए जो भी हार्ट पेशेंट हैं वो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, डायबिटिक पेशेंट इसका इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि कार्बोज की मात्रा कम है, और माल नरिश्ड बच्चे जो भी होते हैं वो जिनको क्वाशियोरकर और मरास्मस हो जाता है, ऐसे बच्चों को यदि हम इसको देते हैं किसी भी रूप में तो वो उनके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है, तो ऐसे बच्चों में भी हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ। स्मिता जी एक और दर्शक हैं इस समय फोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज? जी हाँ, जी मैम कंटिन्यू कीजिए आप, कौन कौन से रोग?
हाँ, देखिए जैसे कि मैं बता रही थी कि सारे रोगों में आप इस सोयाबीन का प्रयोग बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि सब में हमें प्रोटीन की आवश्यकता ज़्यादा मात्रा में देने की आवश्यकता होती है, क्योंकि जब हम कैंसर की बात करते हैं तो उसमें भी हमारी कोशिकाओं का जो है जल्दी जल्दी जो है नष्ट होती हैं, तो इसलिए उसको वापस बनना बहुत ज़रूरी होता है और जल्दी उसकी रिकवरी के लिए हमें जो है प्रोटीन की अतिरिक्त आवश्यकता होती है।
जी हाँ। जी।
तो सारे डॉक्टर्स बोलते हैं कि आप अतिरिक्त मात्रा में प्रोटीन लीजिए, चाहे वो पनीर के रूप में लीजिए, चाहे आप दही के रूप में लीजिए, जो भी मतलब अलग तरह के।
जी हाँ, एक और दर्शक हैं इस समय जो कि हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं, पहले उनकी स्मिता जी से बात करवाते हैं और उसके बाद मेरे कुछ प्रश्न। जी राम राम साहब।
हेलो।
जी।
सर मैं ये पूछ रहा था आपसे,
जी।
वो सोयाबीन का सेवन करने से कौन कौन सा बीमारी का लिए फायदा है सर, वही पूछ रहा था।
जी हाँ, वैसे इस बारे में बताया जा चुका है, लेकिन मैं चाहूँगा स्मिता जी संक्षेप में आप इन्हें एक बार बता दीजिए।
जी बिल्कुल। अ, जैसा कि हम आप और हम सभी जानते हैं, सोयाबीन में 40% प्रोटीन है, 20% इसमें वसा है और कार्बोस की मात्रा बहुत कम है, इसलिए बहुत कम कैलोरी हमें प्रदान करता है। तो इसलिए जितने भी मोटे व्यक्ति हैं जिनको कि अपने मोटापे से परेशानी है, ओबेसिटी जिसे कहा जाता है, तो वैसे व्यक्ति या अ, जो कुपोषित व्यक्ति हैं उनके लिए, आर्थराइटिस के लिए, कैंसर के लिए और जिनको लैक्टोज से परहेज है उनके लिए, और जिनको केसीन से भी परहेज है, यानी कि जो प्रोटीन हमें दूध में मिलता है उससे हमें परे-, परहेज है, तो वो ऐसी चीज़ों से जिनको परहेज र-, रखते हैं, एलर्जिक होते हैं, तो ऐसे लोग जो होते हैं वो इसका इस्तेमाल बहुत आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि इसका प्रोटीन जो है बहुत अच्छी मात्रा में होता है, 9 अमीनो एसिड एसेंशियल एसिड्स के संग होता है। इसके साथ साथ आजकल जो दूध बाजार में मिल रहा है उसको हम फोर्टिफाइड भी करने लगे हैं।
जी।
फोर्टिफाइड मतलब उसमें अतिरिक्त रूप से कुछ विटामिन्स का समावेश करने लगे हैं, जैसे विटामिन बी ट्वेल्व है, आयरन है, नाइसिन है, तो उससे वो और भी ज़्यादा उसकी पौष्टिकता बढ़ गई है।
जी जी।
तो इस तरीके के जो दूध आपको अवेलेबल है, आप उसका प-, अ, आराम से आप उसका सेवन कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा, अ, लाभ इसका आप, अ, उठा सकते हैं।
एक और दर्शक हैं इस समय जो कि हमारे साथ मौजूद हैं।
जी।
जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी प्रश्न पूछिए।
सर मेरा नाम अर्जुन राम है और मेरा सवाल ये है कि सोयाबीन चीज छोटे बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट के लिए क्या
छोटे बच्चों के लिए?
पाँच साल मतलब छोटे बच्चों के लिए ब्रेकफास्ट के लिए क्या प्रोडक्ट बना सकते हैं हमें सोयाबीन से?
जी।
स्मिता जी।
जी हाँ, आप 5 साल के बच्चे को यदि खिलाना चाहते हैं तो जैसा कि अभी आपको मैंने टोफू बनाने की विधि बताई, आप उसका पनीर बना सकते हैं, टोफू जिसे मैं बोल रही हूँ, और उसका परांठा बना के आप बच्चों को खिला सकते हैं, उसके सैंडविच बना के आप बच्चों को खिला सकते हैं। आप घर में सामान्यतः मठरी बना रहे हैं तो सोयाबीन के आटे का आप उसमें प्रयोग करिए ज़रूर से, तो वो भी उस तरीके से भी आप सोयाबीन उस तक पहुँचा सकते हैं। इसके साथ साथ आप उसको अंकुरित करके थोड़ा सा मैश करके भी उसको आप दे सकते हैं लंच बॉक्स में, क्योंकि 5 साल का बच्चा तो स्कूल जाने लगता है, तो उस तरीके से आप अतिरिक्त रूप से सोयाबीन का समावेश उसके आहार में कर सकते हैं। तो ये छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं। नमकीन आप यदि घर पे कोई बना रहे हैं तो विधि आपकी वही रहती है, लेकिन आप उसमें सोयाबीन का आटा मिक्स कर लेते हैं, जो, जो भी आप बेसन का इस्तेमाल कर रहे हैं या दाल का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसमें थोड़ा सा भी मात्रा में यदि आप सोयाबीन का अतिरिक्त रूप से उसका प्रयोग कर लें तो वो निश्चित रूप से ज़्यादा पौष्टिक हो जाती है। तो इस तरीके से आप समावेश करके इसका नाश्ते को तैयार करके जी।
स्मिता जी शुक्र है वो तो सोयाबीन के दूध में मलाई नहीं आती, वरना आप घी और मिठाइयाँ भी शायद इसकी बना देते।
जी।
एक और दर्शक है जो इसी बारे में आपसे बात करना चाहते हैं। जी राम राम साहब।
जी, जी।
राम राम शाह राम राम।
जी
मास्टर शिव शिवराम बोलूँ सर।
जी शिवराम जी, आभार आपका, आपने फोन किया। जी
हाँ सर मैं
जी।
हाँ सर मैं हार्ट पेशेंट हूँ दो स्टेंट लागूड़ा है जो मारे वो सोयाबीन रो प्रोडक्ट की रूप में लाभदायक हो सके सर।
जी।
शिवराम जी, अ, बिल्कुल सही बात है, आप हार्ट पेशेंट हैं, आपके दो स्टंट लगे हुए हैं। अ, स्मिता जी पहले आप बताइए क्या बताना चाहती हैं।
जी बिल्कुल, यदि आप सोयाबीन का तेल का भी इस्तेमाल करते हैं तो भी आपके लिए नुकसानदायक बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मूंगफली और सरसों के तेल में ज़्यादा मात्रा में कोलेस्ट्रॉल मिलता है, ये इसमें कोलेस्ट्रॉल नगण्य मात्रा में मिलता है, तो कोलेस्ट्रॉल के कारण ही हार्ट प्रॉब्लम होती है। तो आप इसके तेल का अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ सोयाबीन को आप किसी भी रूप में खाइए, चाहे आप इसके बाय प्रोडक्ट्स के रूप में खाइए या इसको उसी तरीके से खाइए, ये आपके लिए निश्चित रूप से लाभकारी है, क्योंकि इसमें कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बिल्कुल नहीं है और इसमें फास्फोरस और दूसरे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स बहुत अधिक मात्रा में है।
जी हाँ, आप अच्छे से सोयाबीन को यूज कर सकते हैं। एक और दर्शक है इस समय जो कि फोन लाइन पर मौजूद हैं।
जी बिल्कुल।
जी राम राम साहब, सुन पा रहे हैं आप हमारी आवाज? जी नहीं, शायद, अ, वेटिंग में थे, अ, फोन कट गया है उनका। जी स्मिता जी।
जी। जी, इसमें ओमेगा 3 और ओमेगा 6 भी मिलता है।
जी
तो ये मैं ज़रूर दर्शकों को आपके माध्यम से बताना चाहूँगी कि जिनको हैमरेज हो जाता है या इसकी संभावना रहती है, तो ये ओमेगा 3 और ओमेगा 6 जो होता है हमारी ब्लड वेसल्स में लचीलापन प्रदान करता है, तो उससे हमारा जो ब्लड फ्लो है वो बहुत अच्छा रहता है।
जी जी
तो ऐसे व्यक्तियों को, बल्कि सामान्यतः सब व्यक्तियों को भी इसका सेवन करना चाहिए।
स्मिता जी एक बार और रोकना चाहूंगा आपको बीच में, एक दर्शक हैं जो कि, अ, जुड़ना चाह रहे हैं आपसे।
जी।
जी राम राम साहब।
राम राम सर।
जी
हेलो।
जी प्रश्न पूछिए, सुन पा रहे हैं हम आपकी आवाज को?
हाँ आपकी आवाज़ तो आ रही पर जैसे अभी ये टीवी में बता रहे वो अलग बता रहे।
जी हाँ, ये टीवी में जो आ रहा है वो थोड़ा सा लेट आता है, इसलिए टीवी की तरफ ध्यान मत दीजिए, आप मुझसे बात कीजिए। जी पूछिए, प्रश्न पूछिए।
जी हाँ जैसे ये शुगर में सोयाबीन खा सकते नहीं खा सकते?
सुबह में सोयाबीन खा सकते हैं कि नहीं खा सकते? स्मिता जी बहुत संक्षेप में, समय बहुत कम बचा हुआ है।
जी। शुगर के लिए जो आपने पूछा तो वो उसके लिए जी आ, <laughs> शुगर में आप ज़रूर खा सकते हैं।
अच्छा शुगर में, सॉरी, हो सकता है मुझे सुबह सुनाई दिया। जी हाँ सॉरी।
डायबिटिक पेशेंट के लिए बहुत अत्यधिक लाभकारी है, क्योंकि इसमें शर्करा की मात्रा बहुत कम है, कार्बोस की मात्रा बहुत कम है, तो आप आराम से इसको इसका आटे के रूप में या कोई भी बाय प्रोडक्ट के रूप में इसका इस्तेमाल शुगर की बीमारी में कर सकती हैं।
एक और दर्शक हैं जो कि, अ, फोन लाइन पर मौजूद हैं। जी राम राम साहब।
हेलो।
जी
हाँ नमस्ते सर, मैं Ajmer से मीनू तंवर बोल रही हूँ।
नमस्ते। जी मीनू जी।
जी आप ये बताइए कि बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं कि सोयाबीन का तेल नहीं खाना चाहिए या फिर बच्चों को कितनी क्वांटिटी में खिलाएं या बड़े कितनी क्वांटिटी में खाएं, आप ये बताइए।
मीनू जी ये बहुत अच्छा प्रश्न है जो आपने पूरे एपिसोड के दौरान किया है। जी हाँ, ये भ्रांतियों को दूर करने के लिए क्या पैमाना हो कि इस उम्र के आदमी को इतना सोयाबीन खाना चाहिए या इतना प्रोटीन खाना चाहिए? मैडम।
देखिए, प्रोटीन की जब हम मात्रा की निर्धारित करते हैं तो इसका बहुत छोटा सा और अच्छा फॉर्मूला है कि जो भी व्यक्ति का वजन है उसके हिसाब से हम उसको कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी कि एक ग्राम प्रति किलोग्राम of बॉडी वेट, यानी कि एक ग्राम आपका जितना भी शारीरिक वजन है उसके हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए।
जी।
जैसे कि आपका 55 किलोग्राम बॉडी वेट है, आप 55 किलो के हैं तो आपको 55 ग्राम प्रोटीन का सेवन प्रतिदिन आहार में लेना चाहिए। चाहे आप मूंगफली खाएं, चाहे आप सोयाबीन खाएं, चाहे दालें खाएं, किसी भी रूप में, लेकिन ये पूरा का पूरा आपके शरीर में जाके अवशोषित कभी नहीं होता, उसकी कुछ मात्रा जो है आपकी वेस्टेज हो जाती है। तो इसलिए आप इसको थोड़ा सा अतिरिक्त मात्रा में भी लेते हैं तो आपके लिए नुकसानदेह नहीं है, क्योंकि प्रोटीन एनर्जी देने का भी काम करता है शरीर में, तो ये एनर्जी के रूप में भी सेव हो जाता है आपके शरीर में। तो जब स्टारवेशन या व्रत का समय होता है, जब हम आहार नहीं करते हैं, तो ऐसे समय में भी हमारे शरीर को ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो ये संचित प्रोटीन जो है या कार्बोहाइड्रेट और फैट जो है, जो ऊर्जा देने का काम करते हैं हमारी बॉडी में, तो ये उस रूप में हमारे उस समय में काम आता है। तो आप इसकी थोड़ी सी अतिरिक्त मात्रा ले सकती हैं, लेकिन वैसे आपको कैलकुलेट करना है तो आप अपने बॉडी वेट के अनुसार एक ग्राम प्रति किलोग्राम of बॉडी वेट के अनुसार प्रोटीन का सेवन प्रतिदिन कर सकते हैं।
स्मिता जी, बहुत बहुत धन्यवाद आज के इस स्वादिष्ट और पौष्टिक एपिसोड के लिए। लोगों ने आज आपको फ़ोन किया, आपसे पूछा किस तरीके से इसका सेवन किया जा सकता है। ये भी बहुत बड़ी बात है कि लोग उत्साहित हो रहे हैं, लोग आकर्षित हो रहे हैं आपके इन प्रोडक्ट्स के प्रति। आप हमारे स्टूडियो में आए, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी जब भी हम आपको चाहेंगे आप हमारे स्टूडियो में आते रहें। और धन्यवाद देना चाहूँगा उन सभी दर्शकों का जो कि हमारे साथ लगातार जुड़े रहे। धन्यवाद देना चाहूँगा उन दर्शकों का जिनके प्यार और आशीर्वाद के कारण हम इस कार्यक्रम को इस ऊंचाइयों तक लेकर आ पाए कि हमारे पास में समय कम पड़ जाता है और आप लोगों के फ़ोन कॉल्स लगातार चलते रहते हैं। धन्यवाद इस इतने सारे प्यार के लिए। अगले सप्ताह फिर हाजिर होंगे आज ही के दिन, आज ही के समय, किसी अन्य विषय पर, किसी अन्य एक्सपर्ट के साथ। देखते रहिए A1TV.